हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप HDFC Bank से जो है personal loan लेने की सोच रहे हो तो इस समय यहाँ पे personal loan का क्या Interest Rate वगैरह चल रहा है, क्या Eligibility वगैरह रिक्वायर होती है, क्या डॉक्यूमेंटेशन वगैरह लगता है, और आप HDFC Bank से जो है किन किन पर्सनल रीजंस की वजह से जो है यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो, यहाँ पे कितना Loan Amount आपको मिल सकता है, कितने ईयर्स के लिए आप ले सकते हो, कितनी Minimum Monthly Salary वगैरह होनी चाहिए। तो एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे हम इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है स्किप मत करिएगा, पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। देखिए HDFC Bank में जो personal loan का Interest Rate है उसकी स्टार्टिंग जो होती है वो होती है 11% से और मैक्सिमम जो जाता है ये जाता है 21% तक। जैसा कि आप इनकी ऑफिशियल साइट पर जब विजिट करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे अगर आप जो है सैलरीड इंडिविजुअल हो तो आपको 11% से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी और मैक्सिमम 21% तक यहाँ पे जाएगा। प्रोसेसिंग फीस जो है आपकी लगेगी वो लगेगी चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए आपकी फिक्स जो है प्रोसेसिंग चार्ज इतना लगेगा आपका। Stamp duty and other security जो चार्जेस वगैरह हैं वो स्टेट के हिसाब से अलग अलग होंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए मिनिमम टेन्योर जो है आप अप टू 6 इयर्स के लिए ले सकते हो। फिर यहाँ पे Minimum Monthly Salary जो है यहाँ पे पच्चीस हजार रुपए Minimum Monthly Salary रिक्वायर्ड होती है। प्रोसेसिंग फीस जैसा कि मैंने बताया चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। Pre-approved instant personal loan भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो आपको ऑफर करती है HDFC bank. Pre closure charges वगैरह क्या है, अगर आप जो है टाइम से पहले अपना लोन चुकाना चाहते हो, क्लोज कराना चाहते हो लोन को, तो सबसे पहले तो आपको 12 ई एम आईज तो एटलीस्ट देनी पड़ेगी। 12 ई एम आईज के बाद ही जो है आप अपना लोन जो है चुका सकते हो। तो अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो आप बारह मंथ, बारह मंथ की जो है ई एम आई आपको दे देनी है। उसके बाद 13 से 24 मंथ के बीच में अगर आप जो है आपने मान लीजिए 6 साल के लिए लोन लिया, लेकिन आप उसको जो है 2 साल में ही चुकाना चाहते हो, तो अगर आप 13 से 24 मंथ के बीच में चुका दोगे तो 4% ऑफ प्रिंसिपल लगेगा यहाँ पे आपके चार्जेस वगैरह। और 25 से 36 मंथ के बीच में अगर आप चुका देते हो तो 3% लगेगा, और अगर आप 36 मंथ के भी ऊपर लेते हो टाइम तो 2% आपके यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट का लगेगा। पार्ट पेमेंट चार्जेस भी हैं यहाँ पे, यहाँ पे भी पहले आपको 12 ई एम आई देनी पड़ेगी, फिर आपको जो है सेम यहाँ पे प्रोसेस है। यहाँ भी डॉक्यूमेंटेशन में क्या लगेगा तो proof of identity, proof of address, bank account statement last three, last three month का और सैलरी स्लिप ये आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वगैरह दिखाने पड़ेंगे। अब हम कुछ टॉप बैंक्स होंगे उनके भी रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लेते हैं कि इस समय HDFC Bank और कुछ अदर्स बैंक्स है उनमें क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है। तो HDFC Bank में तो 11% से स्टार्टिंग है, एसबीआई जैसा कि हमने बताया 10.55% से यहाँ पे स्टार्टिंग है, 15.05% तक जाता है। आईसीआईसीआई बैंक 10.75 से स्टार्टिंग है, एक्सिस बैंक 10.49 से स्टार्टिंग है, कोटक महिंद्रा बैंक 10.99, इंडसइंड बैंक 10.49, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक 10.49, बजाज फाइनेंस तो 13% पे और टाटा कैपिटल 10.99%। तो ये कुछ टॉप बैंक्स रहे जिसमें प्राइवेट भी हैं और सरकारी बैंक भी हैं जो आपको जो है इतने Interest Rate पर लोन प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें सबसे कम Interest Rate जो है वो एसबीआई का है, जो कि पब्लिक सेक्टर की टॉप बैंक है, जिसकी स्टार्टिंग हो रही है पर्सन से। अब यहाँ पे देख लेते हैं personal loan की Processing Fees & Charges, तो यहाँ पे चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए लगेगा। फिर यहाँ पे ओवर ड्यू ईएमआई भी जो है इंटरेस्ट लगेगा। अगर आप जो है अपनी ईएमआई को लेट पेमेंट करते हो तो दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे आपको जो है चार्जेस वगैरह लिए जाएंगे। लीगल चार्जेस जो है एट एक्चुअल है, अमाउंटाइजेशन शेड्यूल चार्जेस दो सौ रुपए है, चेक स्वैपिंग चार्जेस पाँच सौ रुपए हैं, चेक बाउंस चार्जेस, चेक जो है बाउंस हो जाता है फर्स्ट टाइम तो साढ़े चार सौ रुपए आपको चार्जेस वगैरह देने पड़ेंगे। सेकंड, सेकंड इन अ मंथ हो जाता है तो पाँच सौ रुपए, थर्ड का हो जाता है तो पाँच सौ पचास यहाँ पे आपका लगेगा। लो, लोन कैंसिलेशन और चार्जेस जो है यहाँ पे नील है। अब यहाँ पे देख लेते हैं टाइप्स ऑफ personal loan, कौन कौन से जो है personal loan के टाइप्स वगैरह है। तो सबसे पहले तो आप ले सकते हो मैरिज लोन। अगर आपकी मैरिज वगैरह है और मैरिज वगैरह से रिलेटेड आपको जो है खर्चे वगैरह करने हैं और आपके पास पैसों की कमी हो रही है तो आप जो है मैरिज लोन ले सकते हो यहाँ पे HDFC Bank से। यहाँ पे आप मिनिमम पचास हजार मैक्सिमम चालीस लाख तक का लोन ले सकते हो। एक से पांच सालों के लिए प्रोसेसिंग फीस ढाई परसेंट लगेगी आपके loan amount का। ट्रैवल लोन है, अगर आपको जो है कहीं वेकेशन वगैरह पे जाना है उसके लिए भी आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा। यहाँ पे आप चालीस लाख तक का लोन ले सकते हो पांच सालों के लिए, प्रोसेसिंग फीस ढाई परसेंट है। डेब्ट कंसोलिडेशन लोन है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप चालीस लाख तक का लोन ले सकते हो पांच सालों के लिए। Personal loan for home renovation, home renovation के लिए भी जो है आप personal loan वगैरह ले सकते हो। अगर आपका फर्नीचर वगैरह आपको रिप्लेस कराना है तो उस सब के लिए जो है यहाँ से लोन वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पे भी आप चालीस लाख तक का लोन ले सकते हो पांच सालों के लिए और प्रोसेसिंग फीस ढाई परसेंट यहाँ पे लगेगी। personal loan फॉर टीचर्स वगैरह के लिए है, अगर आप जो है गवर्नमेंट या प्राइवेट टीचर वगैरह हैं तो भी आप जो है लोन ले सकते हो चालीस लाख तक का। Personal loan for womens, womens के लिए भी है जो यहाँ पे, यहाँ पे वुमेन्स के लिए जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में थोड़ा सा कंसेशन है अगर आप मिल जाता है। अब कोई भी वुमेन वगैरह आप या तो हायर एजुकेशन के लिए, ट्रैवल वगैरह के लिए या वेडिंग वगैरह है उनकी, और कोई इमरजेंसी एक्सपेंसेस वगैरह आ गए जैसे कि मेडिकल इमरजेंसी आ गई, तो उन सब के लिए यहाँ से लोन वगैरह मिल जाएगा आपको पाँच साल के लिए। पचास हज़ार मिनिमम और मैक्सिमम चालीस लाख तक का लोन मिल सकता है आपको। Personal loan for salaried individual भी है यहाँ पे, कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल होगा तो वो अपनी पर्सनल नीड के लिए जो यहाँ से personal loan के लिए अप्लाई कर सकता है। पचास हज़ार से चालीस लाख तक का लोन ले सकते हो। Personal loan for government employ का भी है यहाँ पे, ये जो है ये टेन्योर जो है छः साल तक के लिए ले सकता है अगर कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, और चालीस लाख तक का मैक्सिमम लोन मिल जाएगा यहाँ पे। बैलेंस ट्रांसफर है। अब जो है HDFC Bank में personal loan की Eligibility क्या रिक्वायर्ड होती है, तो कोई भी जो है प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय हो या पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉय है या employ of central state and local bodies हो, तो ये सब जो है एलिजिबल होंगे यहाँ से लोन लेने के लिए। मिनिमम एज जो है इक्कीस है, मैक्सिमम सिक्सटी ईयर्स है। और जो है अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो आपको दो ईयर, दो ईयर का जो है वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए और वन ईयर का जो है करंट एम्प्लॉय आप होने चाहिए। मिनिमम नेट मंथली जो इनकम है वो पच्चीस हज़ार रुपये होनी चाहिए आपका, और आपका सिविल स्कोर जो है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। अगर आपका सिविल स्कोर साढ़े सात सौ के ऊपर होगा तो आपको सबसे कम Interest Rate पर लोन मिल जाएगा। वहीं अगर आपका सिविल स्कोर डाउन होगा तो आपको जो है काफ़ी हाई Interest Rate देना पड़ सकता है। फिर यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, क्या होते हैं, तो सबसे पहले आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ आपको दिखाना पड़ेगा। उसमें से आप आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह दिखा सकते हो।
Bank account statement last three month का जो है दिखाना पड़ेगा, अपडेटेड पासबुक लास्ट सिक्स मंथ की दिखानी पड़ेगी। फिर यहाँ पे latest salary slip, latest salary certificate with form sixteen, ये डॉक्यूमेंटेशन वगैरह यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे अगर आप जो है HDFC Bank से personal loan लेने जा रहे हो। तो आई होप आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा कि आपको और किस बैंक के बारे में होम लोन, personal loan और कार लोन के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज की वीडियो में बस इतना, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।